मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित ये पंक्तियाँ कितनी सार्थक हैं, जो कि भारत भारती के मंगलाचरण में कही गई हैं। मानस भवन में आर्यजन जिसकी उतारे आरती, भगवान भारतवर्ष में गूंजे हमारी भारती। भारती अर्थात हिंदी की गूंज सारे भारत भूमि में सुनने की अभिलाषा है आज़ादी के बाद कवि के मन में, और साथ में हम हिंदी भाषियों के, हिंदी वतन के, हिंदुस्तान के लोगों के। भारत को आज़ादी 15 अगस्त 1947 में मिली। गंभीर प्रश्न था कि भारत में कौन सी ऐसी भाषा हो जो कि भारत जैसे विशाल देश में जहाँ पर विभिन्न बोलियाँ और भाषाएँ हैं, तो वहाँ पर लोग एक दूसरे से किस भाषा में संपर्क करें। ऐसे में बहुत तर्क वितर्क के बाद हिंदी को प्राथमिकता मिली, क्योंकि वो एक ऐसी भाषा थी या वो ऐसी भाषा है जो कि बहुभाषी क्षेत्रों में, बहुभाषी राज्यों में एक संपर्क के रूप में कार्य कर सकती है। विद्वानों ने कहा कि क्यों न इसे राष्ट्रभाषा बना दिया जाए, लेकिन बहुत से ऐसे क्षेत्र भी थे जो हिंदी भाषा से परिचित लगभग नहीं के बराबर थे। तो वहाँ पर ऐसा गंभीर चिंतन हुआ कि क्यों ना हम कुछ समय दें जिससे कि हिंदी उस दौरान उन क्षेत्रों में भी प्रचलित हो जाए और तब हम उसे राष्ट्रभाषा के रूप में स्थापित करेंगे। और उस समय हिंदी को राजभाषा के रूप में स्थापित किया गया और हिंदी आज तक राष्ट्रभाषा के रूप में अपना सफ़र तय कर रही है। इसलिए हिंदी प्रचार की जो संस्थाएँ हैं, उन्नीस सौ तिरपन में माना गया कि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जब राजभाषा का दर्जा दिया गया तो क्यों ना प्रतिवर्ष उन्नीस सौ तिरपन में हम 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाएँ और तब से लेकर आज तक 14 सितंबर को हम हिंदी दिवस के रूप में मनाते आ रहे हैं।
हिंदी के पास अनेक चुनौतियाँ हैं और लोकप्रियता की जो वृद्धि है वो लगातार होती चली जा रही है। हम इस पर बाद में बातचीत करेंगे और आगे परिचर्चा बढ़ाएँगे। सबसे पहले हम अपने स्टूडियो में आए हुए दो अतिथियों का स्वागत करते हैं। हमारे बीच उपस्थित हैं श्रीमती सिल्वी पासा, जो कि राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान से विभूषित हैं और ख़ास बात यह है कि मेघालय की प्रथम हिंदी शिक्षिका भी हैं। ये एसएसए में रिसोर्स पर्सन के रूप में कार्य करती रही हैं और जनजातीय संस्कृति जो कि मेघालय की है उसके लिए निरंतर कार्यरत हैं और जगह-जगह ये अपने कार्यक्रम भी करती हैं, समूह को लेके जाती हैं। आपका इस स्टूडियो में बहुत-बहुत स्वागत है। मेरी दूसरी अतिथि हैं श्रीमती शाइलीन खारपुरी, जो कि हिंदी शिक्षिका हैं, एरिबन प्रेस्बिटेरियन सेकेंडरी स्कूल शिलोंग की, और साथ ही हिंदी कार्यक्रम के तहत ये ऑल इंडिया रेडियो शिलोंग से जुड़ी हुई हैं। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। तो भूमिका के रूप में हिंदी की बहुत सारी बातें कही हमने हमने बताई, और हिंदी का जो है आज हमारे देश या विश्व में, पहले देश की बात करेंगे फिर बाद में विश्व की बात करेंगे, बहुत ही महत्व है।
जी।
तो मैं सबसे पहले जो है सिल्वी पाशा मैम से जानना चाहूँगी कि आपकी दृष्टि में हिंदी का क्या महत्व है। चूँकि आप मेघालय राज्य की पहली हिंदी शिक्षिका रही हैं, तो आपके बारे में थोड़ी सी, थोड़ा सा आपके वक्तव्य के पहले मैं ये बात जानना चाहूँगी कि आपने सबसे पहले जो है हिंदी विषय को ही अध्ययन के लिए क्यों चुना, क्यों हिंदी शिक्षिका बनने की मन में अभिलाषा हुई, आपके मन में इच्छा जागी?
क्योंकि मैं एक शिक्षक हूँ।
हम्म हम्म।
हिंदी को प्रचार करने के लिए चारों तरफ देखती हूँ कि हिंदी भाषा बहुत महत्व है, क्योंकि यहाँ सब पता है भारत एक ऐसा विशाल देश है,
हम्म हम्म। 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 जी।
उसमें कई भाषा बोली जाती है, पर एक दूसरे की बात समझाना आवश्यकता है।
हाँ, एक दूसरे को सम, कोई भाषा तो ऐसी होनी चाहिए, जैसा कि कहा कि संपर्क भाषा के रूप में ऐसी होनी चाहिए कि जो लोग एक दूसरे को भाषा बात समझ सके।
जी। जी।
जी।
जी, जी।
हिंदुस्तान के करीब सभी शहरों में हिंदी बोली और समझी जाती है,
जी।
क्योंकि हिंदी भारत की दूसरी जबान
हम्म।
बहुत नज़दीक है।
हम्म हम्म।
इसलिए लोग उसे आसानी से सीख भी सकते हैं,
हम्म हम्म हम्म।
क्योंकि एक दूसरे को समझने के लिए हम आपस में मिलजुल कर रह सकते हैं
हम्म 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 हम्म।
बिल्कुल।
सही कहा आपने।
और देश की भलाई कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
जी।
इसलिए हिंदी ही देश भर की सामान्य भाषा हो सकती है।
बहुत अच्छा बोला।
हिंदी का प्रचार हमारा देश में पुराना ज़माने में होता आया है।
हाँ, राष्ट्रभाषा प्रचार समिति जो है, जिसकी इस, इसके अनुरोध पे ही हमने कहा ना कि उन्नीस सौ तिरपन में चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाने का एक की घोषणा की गई।
जी। जी। जी।
जी।
तो इसलिए हिंदी सीखना सभी का परम
कर्तव्य।
कर्तव्य है, बिल्कुल।
कर्तव्य है।
जी, मैं इसमें और जोड़ना चाहूँगी।
जी हाँ, शैली।
हिंदी भाषा जो है ये तो बहुत पुरानी और पूरे दुनिया में सबसे प्राचीन भाषा है, है ना?
हम्म। हम्म।
आज के युग में इतने सारे लोग हैं, दुनिया के कई सारे देशों में इसका अध्ययन हो रहा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कई सारे लोग ये सीखना चाहते हैं कि कैसे ये हिंदी सीखें, क्यों ये हिंदी का महत्व इतना बढ़ रहा है, क्यों इसकी ज़रूरत है, है ना?
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो सबसे पहली बात है कि एक दूसरे से जुड़े रहने का ये एक साधन है।
हम्म हम्म।
इसी के माध्यम से हम एक एक दूसरे से जुड़ सकते हैं।
हम्म हम्म।
और भारत जो है ये बहुभाषी देश है, कई प्रांतों के कई अलग-अलग भाषा।
हम्म हम्म। हम्म।
सो इसको और अपने ए, एक तरफ से बोला जाए को एक दूसरे से जोड़ने के लिए हिंदी भाषा एक ऐसी सरल, सहज और सुगम भाषा है जो कि कोई भी आसानी से सीख सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
एक तरफ से इसे एक वैज्ञानिक भाषा भी कहा गया है, जिसमें बहुत सारे इसमें उन्नति भी हुई है, है ना?
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो इसलिए कहा जा सकता है कि हिंदी का महत्व इतना बढ़ रहा है अभी कि कुछ-कुछ लोग तो पढ़ाई के करने के बाद, यानी कि उनकी जो उम्र हो जाती है पढ़ाई की, <laughs> उसके बाद जाके सीखते हैं।
हम्म हम्म। जी जी।
कभी-कभी तब रियलाइज़ करते हैं, तब सोचते हैं कि क्यों क्यों हाँ, क्यों हमने ये भाषा नहीं सीखी।
उन्होंने ये भाषा नहीं सीखी। हम्म।
और इसी को लेके हमारे राज्य में भी, हमारे मेघालय राज्य में भी इसी को लेके अभी बहुत सारी बातें हो रही हैं, बहुत सारी इसकी जो अ, लोग प्रेरणा ले रहे हैं अभी।
हम्म हम्म हम्म। लोग प्रेरणा ले रहे हैं और पहले से पहले से स्थिति में सुधार आया है। जैसे कि शैलीन आप हम मुझसे सहमत होंगी कि जैसे इस विशेष रूप से पूर्वोत्तर के राज्यों में जब देखें जहाँ पे कहते हैं जनजातीय बहुल इलाका है।
जी। जी। जी, जी।
एक ही एक ही राज्य है उसमें विभिन्न जनजातियाँ हैं जिनकी विभिन्न भाषा और बोलियाँ हैं।
जी।
और वो इतनी भिन्न है एक दूसरे से कि अगर उसी राज्य का एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से बात करेगा तो वो भाषा अपनी भाषा में मातृभाषा में समझ नहीं पाएँगे एक दूसरे को।
जी। बिल्कुल। जी, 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 जी।
तो ऐसे ऐसे समय में एक संपर्क भाषा के रूप में हिंदी अपना बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दे रही है।
जी, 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 जी। मुझे तो एक बार ऐसा लगा कि अ, हिंदी जो भाषा है ये लुप्त हो रही है, लुप्त हो रही है क्योंकि कारण यह है कि अंग्रेजी उसने तो पूरा कब्जा कर लिया।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कहीं भी जाओ लोग अंग्रेजी में बात करते हैं, छोटा सा छोटा बच्चा अंग्रेजी में बात करता है, स्कूल अंग्रेजी में है, दुकानें अंग्रेजी में बात करना पड़ता है।
हम्म हम्म हम्म।
सो बहुत सारी ऐसी जो अ, है कारण जिसमें ऐसा लग रहा है कि कभी-कभी हिंदी भाषा क्या अपनी मातृभाषा भी लुप्त होने वाली है, है ना?
हम्म हम्म। हाँ, उसकी चुनौतियाँ अलग-अलग चुनौतियाँ हैं, उस पर चुनौतियों पे थोड़ी-सी हम चर्चा करेंगे गंभीर रूप से और उसके बाद कुछ हो सकता है कि हमारे इस परिचर्चा से कुछ उसके समाधान भी सामने आएँगे कि तो आपने जैसा बताया कि हिंदी का महत्व है, महत्व है क्या महसूस कर सकते हैं,
जी, जी। जी। जी, जी। जी। जी।
जी।
महत्व महसूस कर सकते हैं क्योंकि एक लंबा सफ़र तय किया है हिंदी ने आज़ादी के बाद और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि भारत के स्वतंत्रता संग्राम में हिंदी की महत्वपूर्ण भूमिका है।
जी, जी, जी। जी।
उस समय जो स्लोगन लिखे जाते थे, नारे लिखे जाते थे और जो गीत लिखे जाते थे देश प्रेम के, वो हिंदी में हुआ करते थे।
जी।
तो उस समय जो है लोगों ने उस दौरान आज़ादी के पहले उस वो एक ऐसी भाषा थी जिसने पूरे देशवासियों को एक साथ जोड़ा था।
जोड़ जी।
बल्कि चुनौतियाँ तो आज़ादी के बाद आई हैं, जैसा कि आपने उस पर प्रकाश डाला, बोला।
जी। जी। जी।
तो अभी हम लोग जो है जैसे कि हिंदी के राजभाषा की सफ़र की बात कर रहे हैं, उस सफ़र की बात कर रहे हैं कि कैसा रहा उसका सफ़र जो अब तक चला आ रहा है।
जी। जी।
तो अ, कौन सिल्वी कुछ आप कहना चाहते हैं?
जी हाँ।
जी हाँ जी।
स्वतंत्र पश्चात हिंदी की मतलब
हम्म।
स्वतंत्रता के बाद
जी जी जी।
हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया।
हम्म हम्म हम्म।
सारे देश में समाचार माध्यम राजनीति कार्यक्रम के लिए उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम जिस भाषा स्वर्मान रूप से व्यवहार हो रहा है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। इसका व्यवहार किया जा रहा है सब चीज़ों में जी।
जी हाँ वो हिंदी है संपर्क है भाषा के रूप में।
हम्म।
हिंदी का महत्व
हम्म।
जानकर ही विदेश चैनल भी सर्वाधिक कार्यक्रम हिंदी में तैयार कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
जी।
हमारी समझ में चाहे कुछ भी हो, हमारी समझ में
हम्म। जी जी ये आपकी राय है।
जी
जी।
एक दिन हिंदी ही
हम्म, हम्म,
राजभाषा बनकर रहेगी हमारी राय में।
नहीं मैम राजभाषा तो अब है।
ये
आपका होगा कि एक दिन वो राजभाषा का सफ़र तय करते हुए राष्ट्रभाषा के के
जी हाँ।
तरफ, जी।
तरफ मुड़ेगी, उस पर
तरम के
जी।
आसीन हो जाएगी,
जा
जी।
वो पद अभी रिक्त है, वो खाली है अभी।
जी, जी, बिल्कुल।
जी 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 जी
हमारी समझ में।
जी, बिल्कुल।
<laughs> बहुत ही अच्छे आशावान हैं आप, हम सब आशावान हैं।
जी।
हाँ हाँ शैलीन आप कुछ कह रही हैं?
जी, तो उसी तरह से जी, राजभाषा एक संवैधानिक शब्द है, है ना?
जी जी।
जो राजभाषा जो है वो ज़्यादातर प्रायोजन है, प्रशासन है, है ना?
हम्म हम्म। जी जी। हम्म।
इसका एक शब्दावली सीमित है, एक स्ट्रक्चर होता है, है ना?
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जैसे कि राजभाषा जो है, अगर हम आम लोगों के बारे में बोलें तो आम लोग जो हैं वो ऐसे पूरे शब्दावली को जानकर तो नहीं बोलेंगे, वो कहीं-कहीं बात करेंगे तो अपने गांव की जो थोड़ी बहुत भाषा है उसको भी लेकर बोलेंगे, स्थानीय के भाषा का जी बिल्कुल क्षेत्रीय भाषा का वो प्रयोग करेंगे।
हम्म हम्म। स्थानीय भाषाओं का प्रयोग करेंगे। जी। हम्म।
तो ये जो राजभाषा जो है ये ज़्यादातर हमने मैंने जो देखा है वो कार्यालय में हो रहा है, है ना?
हम्म हम्म।
वो कार्यालय में है, किसी भी रा, राजपत्र या किसी भी सर्टिफिकेट में मान लीजिए आप कुछ भी नहीं लिख सकते हैं, उसका एक अलग अंदाज होता है, उसका एक अलग सा रूप है जिसमें हम प्रयोग जी हम लोग जहाँ हम प्रयुक्त कर सकते हैं, है ना?
हम्म हम्म। हम्म। हाँ, प्रारूप है। जी जी। हम्म हम्म।
कोई भी भाषा जितने भी विषयों में हम लोग जो भी बात कर रहे हैं तो वो सब अलग-अलग हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये जो राजभाषा के जो दर्जा मिला है हिंदी को 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास में, वो बहुत ही
हम्म।
बहुत ही क्या बोले बहुत ही सोच समझ कर एकदम विचार करके जी हाँ जी तब जाके ये निर्णय हुआ जो कि एकदम सही है।
ये निर्णय लिया गया। हम्म।
मेरे
और शैली ने एक चीज़ और भी है, मैं बीच में बोलना चाहूँगी कि सबसे सुखद बात क्या है कि जो आम लोग नहीं जानते, हिंदी के समर्थन में उन वो विद्वान आगे आए जो हिंदीतर भाषी थे, जिनकी मातृभाषा हिंदी नहीं थी।
जी। जी जी। जी जी। हिंदी नहीं थी जी। बिल्कुल।
तो ऐसे में जो है कि जैसे आप कह रही हैं उसका मैं पूरी तरह से अनुमोदन करती हूँ कि आप बिल्कुल सही हैं। और आगे आप कुछ अपनी बात रख रही थी, मैंने बीच में बोल दिया आपको।
<laughs> वही मैं बोल रही थी पहले पहले हिंदी जो है वो सिर्फ एक बोलचाल की भाषा थी है ना संपर्क में या एक दूसरे के जानकारी के उसमें।
जी जी। हम्म। हम्म।
लेकिन आजकल ये आज इसको जब से इसे राजभाषा जो मिला है दर्जा तब से जाके ये और भी सुधर गई है।
हम्म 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 हम्म।
चाहे आप साहित्य के तरफ से ले लो चाहे आप किसी के चर्चे पे जब हम बात करते हैं वहाँ के ले लो तो किसी भी जो बात है जो भी हम लोग सोच रहे हैं जो भी हम लोग बात करते हैं उसमें बहुत बहुत सुधार हुआ है और इसका विस्तार भी बहुत हुआ है।
हम्म। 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 हम्म हम्म। बहुत हुआ है।
राजभाषा के रूप में इसका विस्तार बहुत हुआ है।
बहुत हुआ है।
जी।
इसमें जो है इसका इसका एक कारण, इसके पीछे छुपा हुआ एक कारण है कि हिंदी की लोकप्रियता।
जी बिल्कुल।
हिंदी लोकप्रिय हो रही है, तो इसका इसके कई सारी चीज़ें हैं जिसके कारण जो है इसका इसका विकास हो रहा है।
जी।
राजभाषा आपने कहा कि हाँ, उस राजभाषा एक प्रारूप है
हम्म।
जी।
और एक व्याकरणिक भाषा है,
हाँ हाँ हाँ
जी बिल्कुल।
शुद्ध भाषा है, जो कि जिस पे कि राजकीय राजकाज होता है।
वही है।
जी।
लेकिन हिंदी लोकप्रियता की ओर कदम बढ़ा रही है अपने सहज रूप में।
जी।
बहुत ही सुंदर बात कही आपने कि जब कोई आम आदमी बोलता है तो उसमें स्थानीय शब्द डाल देता है, कुछ प्रचलित विदेशी भाषाओं के शब्द आ जाते हैं और हिंदी अपनी पानी की जैसी बहती चली जाती है लोगों के बीच में, लोकप्रिय हो रही है।
जी। जी। जी जी। जी।
तो ये हमको लगता है कि आप अपना मत रखना चाहेंगी
जी हाँ।
कौंग सेल्वी पाशा जी।
हिंदी की लोकप्रियता
हम्म हम्म।
का क्या कारण है?
हम्म हम्म।
देखिए, पूर्वोत्तर में या शिलोंग में
हम्म। हम्म
इस वर्तमान समय में हिंदी को एक ऐसा मंच हो
हम्म हम्म।
जहाँ हम सभी निर्भीक होकर लिख सके, पढ़ सके और अपनी भाषा, साहित्य और संस्कृति का हिंदी के ज़रिए विकास कर सके।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। जी जी।
लेकिन यहाँ की लोकप्रियता
हम्म।
हिंदी भाषा को इतना नहीं आती।
हम्म।
अपनी मातृभाषा को पढ़ लिख सकते हैं,
हम्म, हम्म।
लेकिन यहाँ ये लोकप्रियता हिंदी गीत को बड़े चाव से
हम्म, हम्म, हम्म,
जी।
सुनते हैं
हम्म।
जी।
और गाते हैं।
बिल्कुल।
हाँ, हिंदी गाने तो बहुत गाते हैं।
जी।
<laughs>
सुनते भी बहुत
चाव से
और
हैं, गाते भी बहुत हैं।
सुनते भी बहुत हैं और
और हिंदी सीरियल भी देखते हैं लोग।
जी, बिल्कुल।
हाँ,
हाँ।
और उच्चारण भी ठीक ठीक समझते हैं।
हम्म। जी, उच्चारण करते भी ठीक
जी।
उच्चारण
जी।
है, शुद्ध उच्चारण करते हैं।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
जी, सही कहा आपने।
गलती नहीं।
जी।
और यहाँ हर प्रकार के कार्यक्रम
हम्म।
आकाशवाणी के केंद्र हिंदी के प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
लेकिन बाजार में हाँ, एक ऐसी जगह है बाजार में
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी।
जहाँ पर हिंदी का प्रयोग ज़्यादा होता है,
हम्म। हम्म, हम्म।
जी।
क्योंकि बाजार में विभिन्न क्षेत्र के लोग होते हैं तथा उनकी अपनी अपनी बोलियाँ होती हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। जी हाँ। जी।
इसलिए यहाँ एक सामान्य भाषा जो सभी को समझते आते हैं,
हम्म। जी।
हिंदी का प्रयोग किया जाता है वहाँ
हम्म, हम्म।
जी।
तथा इससे लोकप्रियता बढ़।
बढ़ती है।
जी।
जी, जी।
शिलांग के मैं उदाहरण देती हूँ।
हम्म, हम्म।
शिलांग के छोटे छोटे गाँव में, हाँ, अगर आप वहाँ गाँव में गए तो सुनेंगे, हम्म, यहाँ हर हिस्से के लोग हिंदी बोलते हैं और, और समझते हैं।
हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म। बहुत सुखद स्थिति है। <laughs> बहुत सुखद स्थिति है।
जी। जी।
<laughs> लेकिन लेकिन व्याकरण के बिना
हाँ, हाँ।
जी।
हाँ।
न पुल्लिंग है, न स्त्रीलिंग है, न एक वचन है, न बहुवचन है।
हाँ। हाँ, वही कहा ना कि
हाँ,
जी।
हिंदी जो है संप्रेष संप्रेषण भाषा जो है
हम्म, या
जी।
हिंदी संपर्क भाषा के रूप में बहुत ही सफलता से अपना कार्य कर रही है।
जी।
जी हाँ,
जी।
संप्रेषण की क्षमता है इसमें, है ना?
जी, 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 जी।
अगर व्याकरण की दृष्टि से हटा दें तो हिंदी के बोलने का जो है सफ़र जो है वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ रहा है,
हाँ,
जी, बिल्कुल।
लोकप्रिय होती जा रही है ना शैलीन, आप कुछ कहना चाहती हैं?
जी, बहुत ज़्यादा, बहुत बहुत बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत ज़्यादा ही लोकप्रियता हो रही है और इसकी सबसे ज जो जा रहा है, क्रेडिट जो जा रहा है, वह है हमारी कार्यक्रम दूरदर्शन से जो आते हैं या रेडियो के माध्यम से जो सुनते हैं, आजकल तो एफएम एफएम जो इतनी चल रही है उसके कारण से भी लोगों की लोकप्रियता बढ़ रही है।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म।
फिर सिनेमा जो है, फ़िल्म फ़िल्म तो बहुत ही ज़्यादा वो कर रही है।
हाँ। हिंदी हिंदी फ़िल्में तो विदेशों में भी बहुत लोकप्रिय हैं।
हाँ, हिंदी फ़िल्में जी, जी।
हाँ।
हिंदी फ़िल्में तो बहुत ही हैं और उसका तो बहुत ही ज़्यादा प्रभाव है।
हम्म। हम्म हम्म।
अहिंदी भाषी लोगों के लिए ज ये एक सबसे बड़ा माध्यम है इसको बढ़ाने में, लोकप्रियता को बढ़ाने में, है ना?
हम्म हम्म।
तो अ, हिंदी की जो लोकप्रियता है वो सिर्फ़ हमारे भारत में ही नहीं बल्कि विदेशी में भी बढ़ रही है।
हम्म हम्म हम्म।
बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है और उसकी स्थिति भी बहुत ज़्यादा है और उसी स्थिति को को लेकर ही, उसी को देखकर ही अभी हिंदी सॉफ्टवेयर भी है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो सोचिए एक लोकप्रियता के कारण आजकल हम सोशल मीडिया में भी चल रहे हैं, हिंदी है तो सॉफ्टवेयर बन रहे हैं, कंप्यूटर्स हैं, कंप्यूटर्स के कीबोर्ड हिंदी में है, फ़ोन्स आ रहे हैं हिंदी में, तो ये सब क्या दर्शाता है?
हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म।
वही है कि हिंदी की लोकप्रियता बढ़ रही है, है ना?
हम्म हम्म।
तो जो एक तो मैं पहले ही बोल चुकी हूँ कि हिंदी एक सरल सहज भाषा है, अगर हम व्याकरण को हटा दें।
हम्म।
जैसे मैम ने कहा कि अगर हम गाँव में जाएँगे, मैम ने कहा शिलांग के अगर या हमारे मेघालय क्षेत्र के गाँव में जाएँगे, मैं तो बोलती हूँ पूरे पूर्वोत्तर में अगर आप जाएँगे, हिंदी सभी बोल लेंगे, <laughs> लेकिन व्याकरण आप छोड़ दीजिए, है ना?
हम्म हम्म हम्म।
व्याकरण आप छोड़ दीजिए। इसलिए मैंने कहा था कि हिंदी की एक अलग सी स्ट्रक्चर होती है भाषा की, है ना?
जी जी जी। हम्म।
तो उसकी एक शब्दावली जो है अगर हम वह सब पकड़ के हम बोलेंगे तो कोई भी किसी भी भाषा को नहीं समझ पाएँगे, किसी भी भाषा को नहीं समझ पाएँगे।
किसी भी भाषा को नहीं बोल पाए जी।
अगर मैं बोलूँगी ठीक है मैं खासी हूँ, मैं हिंदी बोलती हूँ, मैं खासी बोलती हूँ, अंग्रेजी बोलती हूँ, मैं तीनों भाषा अच्छी तरह से मैं बोल लूँगी, लेकिन कहीं न कहीं मेरी कमियाँ हैं और वो है कि व्याकरण के रूप में कहीं ना कहीं आएगी ही।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और ये सिर्फ मेरे साथ नहीं, बहुत से लोगों के साथ होंगी, है ना?
नहीं तो इसको क्या है ना कि भाषा को देखिए, भाषा को अगर किसी भी भाषा को आपको लोकप्रिय बनाना है या लोकप्रिय बनाना नहीं होता, भाषा लोकप्रिय स्वतः बनती है, स्वतः बनती है।
जी। जी, वो हाँ जी, बिल्कुल।
लेकिन जिनकी अपनी मातृभाषा है, अपनी जो है बोली है, अपना एक परिवेश है, अगर वो लोग सप्रयास, है ना, प्रयास के द्वारा हिंदी सीख रहे हैं और बोल रहे हैं, तो वो प्रशंसा के पात्र हैं।
जी। जी, जी। जी, जी। जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
उनकी प्रशंसा करनी चाहिए, ना कि आलोचना करनी चाहिए।
जी, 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 बिल्कुल। जैसे मैम ने कहा कि बाज़ार में, बाज़ार एक ऐसी जगह है जहाँ हर तरह के लोग हैं, हर भाषा-भाषी के लोग हैं, कोई हमारे ख़ास तौर पे हमारे शिलांग के बाज़ार में तो वो नेपाली है, बिहारी है, मारवाड़ी है, पंजाबी है, ज़्यादातर ये हैं, सिंधी है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और स, और सब अनपढ़ है।
तो ये जो है जी, और सब ज़्यादातर उनमें से जो दुकान में है मैम के कहने का वो है कि ज़्यादातर अनपढ़ है।
हम्म।
लेकिन अभी हाँ जी, कम पढ़े लिखे हैं, लेकिन अभी स्थिति बदल गई है।
हाँ, कम पढ़े लिखे हैं। हम्म। हम्म।
अभी तो पढ़े लिखे ही हैं ज़्यादातर, है ना?
हम्म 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 हम्म।
लेकिन वो जो है कि जैसे उनकी भाषा जो है, कभी-कभी अगर मैं भी जाऊँगी, मैं कभी किसी दुकान में जाती हूँ, मैं हिंदी में बोलती हूँ तो सब ऐसे चौंक जाते हैं, आप यहाँ की पढ़ी हुई हो?
हम्म। हम्म।
वो होता है। तो कभी-कभी मैं चौंक जाती हूँ जब वो दुकानदार जो है वो इतनी अच्छी खासी बोल लेते हैं।
जी जी।
बिल्कुल, तो ये एक ऐसे है कि हम एक-दूसरे के प्रशंसा करने लगते हैं कि जी,
ये मतलब एक पुल का निर्माण हो रहा है,
जी हाँ।
बिल्कुल।
आदान प्रदान। जैसे शुरू में ही अ, उन, कहा कि कौंसेलवी पासा ने कि ये एक जोड़ने का काम करती है पूरे दे,
जी। जी। जी, बिल्कुल।
जी हाँ।
एक सूत्र बनाती है, सूत्रधार के रूप में कार्य कर रही है कि जो हिंदी भाषी हैं वो स्थानीय बोली बोल रहे हैं और स्थानीय लोग जो हैं हिंदी बोल रहे हैं।
जी, जी, जी। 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 वो हिंदी भाषा जी, बिल्कुल।
और इस तरह से भाषा को जैसे बोली जाए, जैसे ग्रहण की जाए, उसको प्रशंसा करना चाहिए, जिससे कि उनका वो प्रोत्साहित होंगे
जी।
जी, बिल्कुल।
और भी ज़्यादा बोलेंगे।
जी, बिल्कुल।
और इसमें जो है विदेशों में भी जो है हिंदी इतनी लोकप्रिय हो
जी।
जी, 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 जी।
गई है, कई सारे, जैसे कि शैली ने आपने पहले भी बताया, यहाँ तक कि जब कहते हैं कि अमेरिका में जो चुनाव होता है तो उसमें जो स्लोगन्स हैं वो हिंदी में लिखे जाते हैं।
जी। जी। हिंदी में लिखी जाती हैं, जी, बिल्कुल।
जी हाँ।
ये एक बड़ी सुखद स्थिति है, सुखद। लेकिन हिंदी के साथ साथ यहाँ पे बहुत सारी चुनौतियाँ भी हैं, खासकर जो है पूर्वोत्तर के संदर्भ में अगर हम बात करना चाहें तो मेघालय में भी कई सारी चुनौतियाँ हैं जिस पर आप लोग पहले से बात कर चुके हैं।
जी। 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 बिल्कुल। जी।
लेकिन हिंदी शिक्षण को लेकर के जो हिंदी पढ़ाने वाले लोग हैं उनके आगे भी चुनौतियाँ हैं और जो सीखने वाले लोग हैं उनके आगे भी चुनौतियाँ हैं।
जी। जी। जी।
तो कौंसेलवी पाशा जी, आप तो हिंदी शिक्षिका रही हैं, तो हम आपसे जानना ज़रूर चाहेंगे कि आपका व्यक्तिगत अनुभव क्या रहा हिंदी शिक्षण के क्षेत्र में, क्योंकि वो आपके समय तो बहुत ही मुश्किल समय रहा होगा।
जी, बिल्कुल।
अभी तो हिंदी मीडिया
हाँ हाँ।
जी, अभी जी।
के कारण लोकप्रिय हो चुकी है।
जी, जी।
हम्म।
सही बात है।
हम्म।
हमारे राज्य में हिंदी पहले ज़माने में कम ही प्रयोग किया जाता है।
हम्म, हाँ।
उस ज़माने में लोग हिंदी भाषा को उतना महत्व नहीं होते।
हम्म हम्म।
जी।
यहाँ तक कुछ लोगों तो सिर्फ अपनी मातृभाषा को आती है और लिखती है। इसलिए अध्यापक का कर्तव्य है उपाय ढूँढने के लिए विद्यार्थियों को हिंदी भाषा को कैसे पढ़ाया जाए।
हम्म हम्म।
सबसे पहले हिंदी का महत्व समझाना चाहिए।
हम्म हम्म।
उनके मन में यह बात बैठाई चाहिए
हम्म हम्म हम्म।
कि हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है तथा इसका काफ़ी महत्व है।
हाँ, शैलिन मैं बहुत ही महत्व है। शैलिन, मैं चाहूँगी कि आप थोड़ा ये बात कीजिए कि बताइए कि अनुवाद का क्या महत्व है हिंदी के लोकप्रियता में?
अ- अनुवाद का बहुत ज़्यादा महत्व है और अनुवाद के कारण ही हिंदी की लोकप्रियता बढ़ी है।
क्योंकि आप लोग एक शब्दकोश या डिक्शनरी का निर्माण भी किया है आप लोगों ने।
जी।
हम्म।
जी, जी। तो अ, अगर हम अ, किसी भी चीज़ को अगर हम अ, अनुवाद करके या किसी एक किताब या एक साहित्य को लेकर अगर हम क- जानना चाहें कि उसमें क्या लिखा है, तो उसका एक अनुवाद के तरफ से ही हम उसे जान सकेंगे, है ना?
हम्म। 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 हम्म हम्म।
और अनुवाद ही एक ऐसी है जो दूसरे संस्कृति को हम जान सकते हैं, उनके संस्कारों को हम जान सकते हैं, है ना?
हम्म हम्म। हम्म।
तो इसी इसलिए अनुवाद का बहुत बड़ा महत्व है हिंदी के बढ़ते कदम को लेकर और साथ में लोकप्रियता को लेकर हिंदी अ, अनुवाद जो है वो सबसे ज़्यादा महत्व रखता है।
एक बढ़ते कदम को लेकर अनुवाद जो है एक पुल का काम करेगी
जी।
जी हाँ।
कि जो दूसरे भाषा के लोग हैं वो हिंदी के बारे में जानेंगे, हिंदी वाले जो हैं दूसरी भाषा के साहित्य के बारे में जानेंगे।
जी। वो जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
अनुवाद। मैं और कौंग सेल्वी पाशा जी, आपसे जाते जाते मैं चाहूँगी कि आप जो है कोई कविता हमें अपनी सुना दें।
कविता मैंने ये शीर्षक प्रभात की प्रथम किरण।
हम्म हम्म हम्म।
प्रभात की प्रथम किरण।
प्रथम किरण। जी जी।
सूर्य पहली किरण मैदान में छाई है।
हम्म हम्म।
घर घर में आनंद मनाते हैं।
हम्म हम्म।
हिंदी दिवस स्वागत करते हैं।
वाह।
चारों तरफ झंडा फहराते हैं।
हम्म।
हिंदी दिवस पुकारते हैं।
हम्म हम्म।
मोती चमकते हैं।
हम्म हम्म।
मोती चमकते हैं।
चमकते हैं।
मेरा देश के आँगन में
हम्म हम्म। <laughs>
घमंड से।
वाह।
मेरा देश के आँगन में घमंड से।
वाह।
किसानों खेतों की ओर खुशी से दौड़ते हैं,
हम्म। हम्म हम्म।
पेड़ों पर चिड़िया गीत गाते हैं,
चहचहाती गाती है।
फूलों की खुशबू फैलाते हैं।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
देश के अंधेरा नष्ट हो गया है, सूर्य की पहली किरण संदेश लाई है। एक साथ काम करेंगे, एक साथ काम करेंगे, आज़ादी से, आज़ादी से। धन्यवाद।
धन्यवाद मैम। अब चलते चलते शाइलिन, आपसे मैं चाहूँगी कि एक दो सुझाव दे दें इसके लिए।
जी, सुझाव में मैं ये देना चाहूँगी कि ख़ासतौर पे हमारे मेघालय राज्य के लिए कि जितने भी छात्र जो हैं, जो पढ़ रही हैं, वो कृपया करके हिंदी के तरफ देखें, मुड़ें और समझें कि इसकी कितनी अहमियत है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अभी तो वैसे भी बहुत सारे बच्चे हैं जो हिंदी पढ़ रहे हैं, लेकिन फिर भी अभी हम बहुत पीछे हैं।
हम्म हम्म।
सुझाव मेरा सिर्फ मेघालय लोगों के लिए नहीं बल्कि पूरे पूर्वोत्तर लोगों के लिए भी यही है कि आप अहमियत दें हिंदी का, हिंदी के तरफ आप बढ़े, क्योंकि सोशल मीडिया में जाइए तो भी वहाँ हिंदी है।
हाँ।
अ, बहुत सारे क्षेत्र हैं जहाँ हिंदी का जी, जी बिल्कुल।
बहुत सारे क्षेत्र हैं उसके, उनका भविष्य उज्जवल होगा। जी जी, बहुत ही सुंदर और संक्षेप में आपने सुझाव दिया। अब हमारी जो है परिचर्चा यहीं पे विराम लेती है। अ, हमारी जो आप दोनों अतिथि लोग हैं, अ, श्रीमती सिल्वी पासा जी और श्रीमती शाइलिन खारपुरी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आपके साथ राजभाषा हिंदी का सफ़र बहुत ही सुंदर बीता और कैसे बीत गया पता भी नहीं चला।
जी।
नमस्कार।